हेलो थ्री फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया होगा, आप सभी लोग बढ़िया होना भी चाहिए। फटाक से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, चैनल पे सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो पे कमेंट कर देना, ठीक है। और पिछला एपिसोड आई थिंक कि तुम लोग को पसंद आया होगा। तुम लोग के काफ़ी सारे कमेंट्स हैं जो मैं रीड करता हूँ, बट कोई काम के नहीं यार, सारे फिजूल कमेंट हैं तुम लोग के। तुम लोग खुद भी कमेंट रीड करके देख लिया करो, कितने बेफजूल कमेंट करते हो तुम लोग। मतलब एटलीस्ट कुछ तो काम के कमेंट करो। कायलिन कहाँ पे? अरे मैं भाई बता भी दूंगा तो भी तुझे मिल थोड़ी जानी है, वेट कर ले यार। First view first like, I am first. भाई मैं गोल्डन गोल्ड मेडल बांट रहा हूँ, मेरी तारीफ करो, मेरे बारे में अच्छा अच्छा बोलो कमेंट में, मुझे भी कमेंट पढ़ने में मजा आए। एक बंदे का कमेंट सुना है, आज समंदर को घुमान आया, वहीं पे ले चलो कश्ती जिधर तूफान आया। क्यों जाना है उधर जिधर तूफान आया है? इतना बड़ा समंदर पड़ा है, कहीं भी चले जाओ, तूफान की तरफ ही क्यों जाना है तुम्हें? नहीं मतलब टोनी कक्कर के गाने सुन लिए हैं या अरिजीत सिंह के? शायरी हम भी करो तो अच्छी करो यार। कुमार विश्वास को ही देख लो, कितनी प्यारी शायरियां करता है। उम्मीदों का फटा पैरहन रोज रोज सिलना पड़ता है, तुमसे मिलने की कोशिश में किस किस से मिलना पड़ता है। ऐसी वाली शायरियां करो। आ जाओ एपिसोड पे। पिछला एपिसोड काफ़ी शानदार था, हम लोगों ने कुछ देखा था, बस मैं भूल गया क्या देखा था। कुल मिला के जॉन ऑक्शन हाउस में सामान खरीद रहा होता है, है ना। जो यान खरीदते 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 ब्लैक गॉड आर्मर खरीद लेता है और इसके बाद जॉन के पास नहीं बचते हैं पैसे। लेकिन अब जो यान को दूसरी चीज़ में भी आ गया होता है इंटरेस्ट, इसलिए जॉन उसे खरीदने के लिए बोलियां लगा देता है। तभी वही बंदा कहता है कि भाई आपको दिखाना पड़ेगा। जो देखो जॉन कहता है क्या? वो कहता है पैसा दिखाना पड़ेगा। तभी जॉन उन तीनों एल्डर्स को बुलाता है। एल्डर जो यान के लिए वो सामान परचेस कर देते हैं। बदले में जो कैंग्यू होती है वो कहती है सर क्या आप ये फ्लेम चाहते हैं? जो देखकर जॉन कहता है सच कहूँ तो बिल्कुल, लेकिन हाँ ये फ्लेम मैं तुमसे ले लूँगा, बट बदले में मैं तुम्हें हार्ट ऑफ फ्लेम की सीड फ्लेम दूंगा, जो कि ऑब्वियसली इसे बुझाना इम्पॉसिबल है, और अगर ये बुझ भी गई तो अपने आप फिर इग्नाइट हो जाएगी। और हार्ट ऑफ फ्लेम का नाम तो ऑब्वियसली भाई दुनिया में बच्चा बच्चा गब्बर की तरह जानता था। वो लोग एग्री हो जाते हैं यार। अपना जो यान भी मतलब कभी कभी अच्छे काम कर देता है, कभी कभी अच्छे काम करता है। देन हम लोग देखते हैं कि जॉन ने जो थंडर तलिस्मान खरीद लिया था, किसी का कमेंट था कि ये है क्या भाई, ये जॉन को थंडर हार्ट तक लेके जाएगा। उसके लिए लड़ाई छिड़ गई होती है और एक लड़की जॉन के पीछे आ गई होती है फाइट करने के लिए, है ना। जो देखकर जॉन भी हवा में आ जाता है और कहता है तुच्छ स्त्री, तुम हमसे युद्ध करना चाहती हो, आ जाओ फिर। और बाकी के लोगों को भी बुला लेता है। और ये एपिसोड मैं वही एंड कर देता हूँ। तो ये वाला एपिसोड स्टार्ट होता है जस्ट वहीं से। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में कैंग तुरंत ही बताती है, ये जो लड़की है इसका नाम है लेई सुआंग, जो मैजिक थंडर क्लेन की लीडर है, और ये हेवन लेवल के ऑक्शन हाउस में भी थी और इसका नाम मैंने लिस्ट में देखा है। ऐसा कहा जाता है कि इसकी power five star fighting god के स्टार्टिंग लेवल पर है और यह काफ़ी ज़्यादा खतरनाक लाइटिंग पावर को कंट्रोल कर सकती है, जो कि बहुत कम टाइम के अंदर अपने एनिमी को हैवीली इंजर्ड कर सकती है। साथ ही इसकी बैटल पावर काफ़ी ज़्यादा अद्भुत है, इसीलिए अगर उसी लेवल पर आपकी फिजिकल स्ट्रेंथ पर्याप्त स्ट्रॉन्ग नहीं है तो आप बुरी तरीके से नुकसान में होंगे और उसकी लाइटिंग पावर का सामना नहीं कर पाएंगे। कैंग जो बिल्कुल छोटी सी बीबी की तरह जॉन को हर एक चीज़ पॉजिटिवली समझा रही होती है कि देखो ऐसा है, हमें जिंदा रहना है, अपनी जान बचाओ और इसकी जान ले लो, जान ले लो।
साथ ही कैंग जो पीछे के लोगों की तरफ देखती है तो उसे पीछे के लोगों से घंटा फर्क नहीं पड़ रहा था, ना ही कोई खतरा फील हो रहा था, क्योंकि उसकी नज़र में ये केवल मिनियंस थे। तभी क्यूलिन तुरंत ही लेई सुआंग की फिगर को देखते हुए कहता है, मुझे नहीं पता कि सीनियर आप इससे निपट सकते हैं या नहीं, लेकिन ये हमारे लिए भी काफ़ी बड़ा सिरदर्द है। भले ही हम एक साथ फाइट करें, जीतने की पॉसिबिलिटी काफ़ी कम होगी। जो देखकर जूजी भी कहता है क्या अफसोस है, और उस जगह पे देखता है जहाँ पे लेई सुआंग थी। हालांकि सभी का फोकस केवल इसी फाइट में था, लेकिन इन लोगों के बीच में जो यान अलग ही एक्साइटमेंट में होता है और वो तो सीधा ही अटैक के लिए निकल गया होता है। जो लेई सियांग का ट्राइडेंट होता है जो हवा में लाइटिंग लाइटिंग सी के ऊपर तहलका मचा रहा होता है, उसे देखते हुए जान भी एक्साइटमेंट में उसकी तरफ दौड़ पड़ता है। साथ ही यहाँ की जो लाइटिंग थी वो क्लाउड की तरह चारों तरफ फैली हुई होती है हजारों मीटर तक, और इनफाइटेड इनफाइनाइट लाइटिंग स्ट्राइक चारों तरफ हो रही होती है। दूसरी तरफ लेई स्वांग का सामना करते हुए जॉन अभी भी अग्रेसिव होता है और वो को थोड़ा सा ऊपर उठाता है, जिसके बाद जो यार स्माइल करता है और कहता है यार लाइटिंग पावर यूज किए हुए मुझे भी काफी टाइम हो गया, और जॉन हवा की तरफ आसमान की तरफ हाथ उठा देता है। जो देखते हुए सभी लोग हैरान होते कि यह करना क्या चाहता है, लेकिन तभी आसमान से एक लाइटिंग बोल्ट सीधा ही जो यान के हाथ में आकर गिरता है और इसके बाद जॉन के हाथ से सीधा ही लेई सुआंग की तरफ सनसना गया होता है। और यह कोई और नहीं बल्कि होती है थंडर स्टॉर्म स्पीयर, जो बादलों के बीच में लाइटिंग स्ट्राइक को कंडेंस कर रही थी। और जॉन का थंडर स्टॉर्म स्पीयर और लेई सियांग का अटैक एक दूसरे के ऊपर चला जाता है अटैक करने के लिए। साथ ही ये दोनों हैरान थे और चारों तरफ लाइटिंग ब्लास्ट होने लगते हैं। आसपास की जगह तहलका मच गया होता है चारों तरफ, ऐसा लग रहा था मानो जगह ही डिस्ट्रॉय हो जाएगी। साथ ही दोनों के ज़बरदस्त तरीके से टकराते ही चारों तरफ लाइटिंग वेव्स फैलने लगती है और पूरी झील चारों तरफ फटते हुए ऐसी लग रही होती है। तभी लेई स्वांग अचानक ही हैरान तरीके से जॉन की तरफ देखती है, क्योंकि इस तरीके की लाइटिंग पावर को रख पाना कोई नॉर्मल कल्टीवेटर के बस की बात नहीं थी। इसलिए उसे तुरंत ही फील होता है कि जॉन को किसी बड़ी ट्राइब या कि किसी पावर हाउस या स्ट्रॉन्ग कल्टीवेटर के साथ होना चाहिए या किसी स्ट्रॉन्ग क्लेन से। वो तुरंत ही कहती है कि आप थंडर हेवन पैलेस से हैं? नहीं, लेकिन उनके पास ऐसे रिसोर्सेस नहीं हैं। और ऐसा कहते हुए लेई स्वांग अपनी आंखों को सिकोड़ लेती है। दूसरी तरफ जॉन उसके साथ बकवास करने से बहुत आलसी था। वो थंडर तिलिस्मान छीनना चाहती थी जॉन से, मतलब स्टोन तिलिस्मान, और जॉन उसे वो देना नहीं चाहता था। जिसके बाद जॉन की फिगर हवा में आ जाती है और उसके हाथों में लाइटिंग बोल्ट साइन होने लगते हैं, जो लगातार उसके हाथों में और चारों तरफ घूम रहे होते हैं। जिसके बाद जॉन के हाथ में एक लाइटिंग बॉल दिखाई देती है, जो कि लेई जी का स्ट्रॉन्ग अटैक था, थंडर डिस्ट्रॉयर फिंगर। जैसे ही जॉन यह बोलता है, अचानक ही एक पावरफुल थंडर बीम के साथ वो थंडर बॉल लेई सुआंग की तरफ जाने लगती है, साथ ही बेहद तेज स्पीड के साथ और दबंग पावर के साथ, जिसने लेई सुआंग को फिर से झकझोर कर रख दिया था। उसकी बॉडी से तुरंत ही सोर्स एनर्जी बाहर निकलती है और उसके हाथों में अनगिनत लाइटिंग बोल्ट इकट्ठा होकर तुरंत ही एक शील्ड क्रिएट कर देते हैं। जोरदार एक्सप्लोजन की आवाज़ लगातार गूंजती रहती है और थंडर डिस्ट्रॉइंग फिंगर की खतरनाक पावर ने लेई स्वांग को लगभग हवा में काफ़ी दूर पीछे तक उड़ा दिया था और उसके चारों तरफ की लाइटिंग स्ट्राइक को भी डिस्ट्रॉय कर दिया था। साथ ही उसकी बॉडी से व्हाइट कलर की हवा भी निकल रही होती है। हालांकि ऑब्वियसली लाइटिंग पावर को कल्टीवेट करने वाले सभी लोगों की जो पावर होती है फिजिकल स्ट्रेंथ, वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग होती है, इसलिए जॉन के झटके को झेलते हुए उसे कोई खास नुकसान नहीं हुआ था। लेकिन अब लेई स्वांग का जो चेहरा था वो पूरी तरीके से सीरियस हो गया था। वो जानती थी कि उसके सामने का जो कल्टीवेटर है वो कोई गार्ड नहीं बल्कि एक पावरफुल एनिमी है। इसलिए लेई स्वांग अपने हाथ के त्रिशूल को जोर से घुमाती है और ओरिजिन को लाइटिंग पावर में बदलकर उस त्रिशूल के अंदर कंडेंस होने लगती है, जिसके बाद वो तुरंत ही कहती है हेवनली थंडर ड्रैगन ब्रेक। और लेई स्वांग के हाथ का जो त्रिशूल होता है वो बुरी तरीके से हिल जाता है और उसमें इकट्ठा की गई जो लाइटिंग पावर होती है तुरंत ही बाहर निकलती है और लाइटिंग पावर एक साथ जुड़ने लगती है और सौ फुट के थंडर ड्रैगन में बदल गई होती है, जो जो यान की तरफ दहाड़ने लगता है। भले ही फियरलेस फायर लोटस जो यान की हथेली में इकट्ठा हो चुका था, साथ ही साथ पहले जॉन की फिजिकल स्ट्रेंथ इसे सपोर्ट करने के लिए पर्याप्त स्ट्रॉन्ग नहीं थी, लेकिन अब क्योंकि जॉन के पास दोनों ही हाथ डिवाइन बम आर्म थे तो ताकत में भी जबरदस्त सुधार हुआ। Sorry, two thousand square feet thunder sea को अनलेस करता है और इसके साथ फ्यूज करता है। जॉन को उम्मीद थी कि ऑब्वियसली ये पावर जो होगी वो पहले से काफ़ी ज़्यादा खतरनाक और एक्सप्लोजिव होगी, लेकिन इसके कारण जो यान की फिजिकल स्ट्रेंथ में भी काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा, ये भी जो यान अच्छे से जानता था। लेकिन भाई हमको करना है तो करना है, क्योंकि एक्सपेरिमेंट करना तो जो यान के पुरखों की आदत थी। लेकिन जॉन को नहीं पता था कि वो कितना बर्दाश्त कर सकता है और ये अटैक कितना एक्सप्लोजिव होगा। लेकिन जॉन बिल्कुल भी संकोच नहीं करता और फ्लेम और लाइटिंग एक साथ फ्यूज होने लगती हैं, जो उसके हाथ में कंडेंस हो जाती हैं। दूसरा खतरनाक लाइटिंग ड्रैगन जॉन के सामने दहाड़ रहा होता है और तुरंत ही जॉन की बॉडी को डिस्ट्रॉय करने के लिए आगे बढ़ जाता है। दूसरा लेई स्वांग हार नहीं मानती और बिना कोई जगह छोड़े हुए सीधा ही बाहर जॉन को मिटाने के लिए निकल पड़ती है। दूसरा कैंगजू क्यूलिन वो जॉन पर और ज़्यादा ध्यान देते हैं, साथ ही कैंगजू को छोड़कर बाकी के मतलब कैंगजू का ही प्रेशर यहाँ पे बाकी लोगों को सप्रेस करने के लिए काफ़ी था। इसलिए एक दो लोगों के मर जाने के बाद बाकी के जितने भी लोग थे थंडर मैजिक क्लेन के, वो सभी लोग खड़े होकर जो यान और कैंगजू के, जो यान और लेई स्वांग के बीच की फाइट देखने लगते हैं और कोई भी एक्शन लेने की हिम्मत नहीं करता। हालांकि लेई स्वांग भी कैंगजू से निकलने वाले औरे को फील करती है और अचानक ही चार लोग उदास हो जाते हैं, क्योंकि उन्हें भी लेई स्वांग की बॉडी से निकलने वाले औरे को सामना करना पड़ रहा होता है, जिससे उन्हें थोड़ा सा सप्रेस फील हो रहा होता है। तभी कैंगजू लेई स्वांग की तरफ देखते हुए कहती है, डेमोनिक थंडर क्लेन लेई स्वांग, आपकी ताकत फाइव स्टार फाइटिंग गॉड बताई गई है, यह वास्तव में सच लगता है। साथ ही जानकारी को रिपोर्ट करने के बाद ये बात तो साफ था कि जो यान को छोड़कर एंसेस्टर डेमन पैलेस के पास बाकी सभी इनवाइटेड लोगों की पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन थी। तभी कैंगजू की तरफ देखते हुए क्यूलिन कहता है, ऐसा लगता है कि दोनों ही लोग इक्वली मेल खाते हैं और उन लोगों की पावर में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। जिसपे कैंगजू भी अपना सिर हिलाते हुए कहती है, नहीं, सीनियर ने जो पावर शो की है वो फोर स्टार इंटरमीडिएट लेवल के या लेट स्टेज के आसपास होनी चाहिए, लेकिन ये निश्चित तौर पर फाइव स्टार फाइटिंग गॉड जितनी पावरफुल नहीं है, क्योंकि ये वन मिलियन स्टार के सप्रेसिंग और जैसा नहीं है। तभी डुआन जो तुरंत ही कहता है, तो पहले ही स्वांग की पावर को उन्हें कुचल देना चाहिए था। मुझे लगता है कि ये ज़रूरी नहीं कि एक फाइव स्टार के लिए फोर स्टार को हराना बहुत मुश्किल हो।
और दूर से वो ये फाइट देख रहा होता है। तभी जूजी भी कहता है, ज़रूरी नहीं, ऐसा भी हो सकता है कि सीनियर अपनी पावर छिपा रहे हों, क्योंकि किसी भी पावरफुल पर्सन के साथ ऐसे फाइट करना पॉसिबल ही नहीं है। साथ ही इस टाइम पे उसके थॉट और आंखों में और अलग होता है। दूसरी तरफ कैंग जो भी इस बात से एग्री होती है। हालांकि जैसे ही वो लोग बात कर रहे होते हैं अचानक ही दूर से झटके की आवाज़ आती है, जिसने सभी को चौंका दिया होता है और एक तेज आवाज़ सुनाई देती है और ऊपर देखने पर वो देख सकते हैं फ्लेम का एक डेमोनिक सी, जिसके अंदर काफ़ी वाइल्ड पावर थी और लाइटिंग बोल्ट भी साइन हो रहे थे। और अगले ही मोमेंट सभी लोग चौंक जाते हैं, वो देखते हैं सौ फीट का थंडर ड्रैगन इंच दर इंच लाइटिंग सी के अंदर तलकर राख में बदल दिया गया था, धुआं तक नहीं निकला था। साथ ही साथ उसी टाइम पे फ्लेम से अचानक ही एक फिगर निकलती है और अपनी हथेली को आगे बढ़ाकर सामने वाली फिगर की गर्दन को पकड़ कर पकड़ लेती है और उसकी आंखों से कोल्ड ओरा रिलीज हो रहा होता है, जिसके बाद आवाज आती है, मुझे बताओ ये थंडर तनिस्मान क्या है। और ये जो यान था जिसने लेई स्वांग के गले को पकड़ लिया होता है। साथ ही जान सीधा ही कहता है, अगर अब तुम और लड़ना चाहती हो तो मैं पीछे बिल्कुल नहीं हटूंगा। जान अभी भी लेई स्वांग की आंखों में फाइटिंग ऑरे को देख सकता था, ऐसा लग रहा था कि वो हार मानने को तैयार ही नहीं है, इसलिए जान और भी गुस्सा हो गया होता है। दूसरा लेई स्वांग की पूरी की पूरी बॉडी बुरी तरीके से हिल गई होती है। हालांकि लेई सियांग दूसरी तरफ पीछे की तरफ जाती है क्योंकि अभी भी यह फाइट उसकी तरफ से खत्म नहीं हुई थी। और जान से अलग होने के बाद वो तुरंत ही दहाड़ते हुए चिल्लाते हुए कहती है, मैजिक थंडर जुआन टियान ट्रांसफॉर्मेशन। जैसे ही लेई स्वांग दहाड़ लगाती है उसकी आंखों से चमकदार लाइटिंग बोल्ट्स निकलने लगते हैं। उसकी बॉडी पे काफ़ी सारी लाइनें देखी जाने लगती हैं। वो अपने ट्राइडेंट को फेंक देती है और फिजिकली जुआन के साथ लड़ने के लिए तैयार हो जाती है। जो देखकर जुआन सीधा ही कहता है, मैं फिजिकली ना लड़ रहा, फिजिकली मैं सिर्फ मेरी बीवियों के साथ लड़ता हूँ, वापस से ट्राइडेंट उठा के लाओ। लेकिन ये लड़की नहीं मानती, ये अभी भी केवल फिजिकल स्ट्रेंथ के साथ जॉन से लड़ना चाहती थी। जो देखकर जॉन कहता है, फिर जैसी तुम्हारी मर्जी, और अपनी आंखों को सिकोड़ कर तुरंत ही मुट्ठी कस लेता है और निर्वा फियरलेस फायर फिस्ट की पावर जॉन के हाथों में कंडेंस होने लगती है, जिससे पावर और बढ़ने लगती है। साथ ही जॉन के पंच ने पर्याप्त पावर अब्जॉर्ब कर ली थी और जब तक फिजिकल स्ट्रेंथ की बात आती जॉन किसी से नहीं हारने वाला था। साथ यहाँ पे लेई स्वांग की जो स्पीड थी वो थोड़ा सा बढ़ गई होती है और अगले ही मोमेंट वो जॉन की खोपड़ी की झोपड़ी के ऊपर दिखाई देती है, जो देखकर एक पल के लिए जॉन अपने सिर को जोर से उठाता है और सीधा ही अपने पंच को उसकी पतली सी कमरिया में मार देता है और डिवाइन वो मार्क भी पावर तुरंत ही स्प्रेड होकर बाहर निकलती है। और जैसे ही दोनों टकराते हैं तो दोनों की लाइटिंग पावर एक दूसरे को सप्रेस करने लगती है और एक दूसरे पे हावी होने लगती है, जिससे आसपास का स्पेस भी मुड़ता हुआ फील हो रहा होता है। हालांकि इस टाइम पे जब दोनों लोग कंपटीशन कर रहे होते हैं उसी टाइम पे जॉन के हाथ से अचानक ही पॉइजन भी किसी टाइम पे निकलते हुए लेई स्वांग के गले की तरफ उड़ जाती है और अपनी पूंछ से डंक मारती है, जो देखकर लेई सियांग तुरंत ही कहती है आह, और अचानक ही उसकी पावर गिरने लगती है। दूसरी जॉन अपनी पावर को अचानक ही बढ़ा देता है और लेई स्वांग की जो हड्डी होती है वो टूट गई होती है, जिसके बाद जॉन सीधा ही उसका गला पकड़ लेता है और अपना पंच सीधा ही उसके पेट पे मार देता है, जिससे लेई स्वांग की बॉडी के इनर ऑर्गन्स मुंह से ब्लड के साथ बाहर आ जाते हैं। उसकी बॉडी की सभी हड्डियां बिखर गई होती हैं और लेई स्वांग दे दनादन दे दनादन ब्लड की वॉमिटिंग करने लगती है और उसकी पावर वीक होने लगती है, यहाँ तक कि वो हवा में खुद को स्टेबल भी नहीं कर पा रही थी। साथ ही उसके गले पर ब्लैक पॉइजन तेजी से फैल रहा होता है और अचानक ही उसकी आंखों में डर भर गया होता है और मौत के संकट की फीलिंग उसे आने लगी होती है। यमराज का भैंसा उसे चारों तरफ दिख रहा होता है। वो तुरंत ही काफ़ी सारी एंटी पॉइजन पिल यानी कि एंटी वेनम पिल निकालती है और उन्हें अब्जॉर्ब करने लगती है और उसकी लाइटिंग पावर तुरंत ही इस पॉइजन को उसकी बॉडी से दूर करने के लिए यूज होती है। लेकिन ऑब्वियसली फाइटिंग गॉड को भी इस पॉइजन से बाहर निकलने में कुछ टाइम लगेगा, यहाँ तक कि इनर बॉडी ऑर्गन्स को भी रिपेयर करने में। और जान उसे इतना टाइम देने ही वाला नहीं था। जैसे उसने एंटी वेनम पिल को अभी स्वैलो किया था कि जॉन के हाथ में एट मिस्टीरियस हैवी जॉन रूलर आ जाता है और जान सीधा ही उसकी तरफ आते हुए कोल्ड आइज से उसे देखता है। जिसके बाद जान कहता है, युद्ध में मैं लड़के और लड़कियों के बीच कोई अंतर नहीं करता, ना ही किसी पे दया दिखाता। ये सिर्फ इतना था कि ये अभी तक इसलिए जिंदा थी क्योंकि जॉन को उस मिस्टीरियस स्टोन तिलिस्मान का या स्टोन टैबलेट का सीक्रेट जानना था और इन्फॉर्मेशन जाननी थी। तो सब जॉन का हैवी जॉन रूलर उसके खोपड़े के झोपड़े पर लटका हुआ होता है और यहाँ पे जॉन पूरी तरीके से तैयार था एक पल में उसके सिर के टुकड़े टुकड़े करने के लिए। हालांकि जॉन ऐसा नहीं करता और ली स्वांग को शांति से देखते हुए कहता है, मुझे वो सब कुछ बताओ जो तुम जानती हो, शायद मैं तुम्हें जाने दे सकता हूँ। दूसरा ली स्वांग का चेहरा उदास था। वो जानती थी कि अब उसके पास जॉन से फाइट बैक करने की पावर नहीं है, लेकिन उसी टाइम पे उसके पीछे एक सीटी की आवाज़ आती है। तभी जॉन उस सीटी को फॉलो करता है और देखता है कि लोगों का एक ग्रुप दिखाई दे रहा है और ऐसा लग रहा था कि उनका भी टारगेट ली स्वांग के जैसा था और वो भी यहाँ पे स्टोन टैबलेट के लिए ही आए थे। जो देखकर जॉन तुरंत ही अपनी भौहें चढ़ा लेता है और इसके बाद ली स्वांग की तरफ देखता है किलिंग इंटेंट के साथ। और इसके बाद जोहान सीधा ही अपने हैवी जॉन रूलर को ली स्वांग के खोपड़ी पर दे मारता है। तभी ली स्वांग तुरंत ही कहती है, बे नहीं है मैं। और इससे पहले कि वो अपनी बात पूरी कर पाती, वह एक क्रूअल सीन दिखाई देता और उसका सिर सीधा ही कुचल दिया गया होता है। साथ ही जान यही नहीं रुकता बल्कि उसके हाथ से अचानक ही फ्लेम निकलती है और वो सीधे ही ली स्वांग की बॉडी को जलाकर राख कर देती है। जहाँ तक उसकी सोल की बात थी, वो रेनकार्नेट हो सकती है या नहीं, ये उसके लक पर डिपेंड करता है। वो रेनकार्नेट हो सकती है या उसकी सोल या नहीं, ये उसके लक पर डिपेंड करता था। साथ ही जॉन के डिसाइडिंग तरीके को देखकर तो कैंगजू और बाकी के सभी लोग आंखें सिकोड़ने पर मजबूर हो गए थे। दूसरी तरफ जॉन अपने सिर को झुकाते हुए उसकी स्टोरेज रिंग को देखता है और थोड़ा सा चेक करने के बाद जोयान हैरान होता है क्योंकि इसमें कुल मिलाकर seven seven hundred million divine कोई पिल थी, जो देखकर जॉन की आंखें ग्लो करने लगती है। जिसके बाद जोयान पीछे की फिगर्स को देखते हुए कहता है, लगता है मेरी उधारी जल्दी चुक जाएगी। भाई भाई अजीब भंड इंसान है भाई, जो आ रहे हैं उनसे लड़ने के लिए नहीं, ये लड़ने में एक्साइटमेंट नहीं है इसको, ना ही बचने की कोई टेंशन की वो मार देंगे। इसको है कि इनके पास डिवाइन कोई पिल होगी और मैं चुरा लूंगा। मतलब देख रहे हो अपने ठरकी का एक्साइटमेंट किस चीज़ का है, मैं चोरी करूंगा। हालांकि जॉन को नहीं पता था कि आगे क्या होने वाला है, लेकिन वो अपनी फ्यूचर के लिए कोई भी प्रॉब्लम छोड़ना नहीं चाहता था। लेई स्वांग को उसने पहले ही मार डाला था और ये देखने के बाद थंडर मैजिक क्लेन के सभी लोग पीछे हट गए होते हैं और यहाँ से भाग गए होते हैं। और जो आए थे ये थे थंडर लाइटिंग पैलेस के लोग, जिन्होंने डेमन आइलैंड के बाहर लेई स्वांग का सामना किया था।
साथ ही उसके साथ कुछ और फोर्सेस भी थी जो इस मिस्टीरियस स्टोन तलिस्मान को पाना चाहती थी। हालांकि यहाँ पे सैकड़ों लोग थे, लेकिन थंडर मैजिक क्लेन को भागता हुआ देखकर सभी लोग थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं। जिसके बाद फैंग लेई डियान जो अपनी टीम को लीड कर रहा था वो कोल्ड वे में कहता है, ऐसा लगता है कि लेई स्वांग फेल हो गई, लेकिन उनकी लाइटिंग पावर को देखते हुए कोई सरप्राइज की बात नहीं। लेकिन कम से कम इसके साथ ये बात तो कंफर्म की जा सकती है कि थंडर स्टोन टेलिस्मान इस पर्सन के हाथ में होना चाहिए। साथ ही फैंग ले यानी कि थंडर लाइट पैलेस के सबसे स्ट्रॉन्ग टीम मेंबर्स लगते थे, क्योंकि इसके पीछे के लीडर जिन्होंने लेई स्वांग के साथ फाइट की थी वो अभी भी उसके पीछे खड़े हुए थे। वो तुरंत कहता, मास्टर वाइकिंग, ऐसा लगता है कि लेई स्वांग को हमने यहाँ पे भागते हुए नहीं देखा जब थंडर मैजिक क्लेन के लोग भाग रहे थे, क्या उसे मार दिया गया है? और अचानक ही पता चलता है कि इस थंडर लाइटिंग पैलेस को लीड करने वाले पर्सन का नाम है बाइकिंग, और उसने दूर तक देखा था लेकिन लेई स्वांग उसे दिखाई नहीं दी थी। बाइकिंग तुरंत कहता है, लेई स्वांग को मार दिया, ये ये पॉसिबल नहीं होना चाहिए। वाइकिंग थोड़ा सा नाराजगी जताता है। वो जानता था कि लेई स्वांग एक फाइव स्टार फाइटिंग गॉड थी, उसे इतनी आसानी से कैसे मारा जा सकता है। लेकिन अभी भी जिस तरीके से थंडर मैजिक क्लेन भाग रहा था यह बहुत एम्बेरसिंग था। साथ ही उन्होंने लेई स्वांग को नहीं देखा था, इसीलिए उन्हें लगता है कि वास्तव में वो मर गई, इसीलिए थंडर मैजिक क्लेन यहाँ से भाग गया डर के मारे। तभी वाइकिंग भी बार बार उसके पीछे के लोग भी इस बात पे सिर हिलाते हैं। साथ ही उनके और जोयान के बीच की जो डिस्टेंस थी वो सौ फीट से भी कम की दूरी पर थी, और हालांकि वो दोनों लोग क्लोज आने ही वाले थे कि तभी बाइकिंग अचानक ही रुकने का इशारा करता है, जो देखकर कोई अपनी जगह पर रुक जाता है। वो तुरंत ही कहते हैं, अगर लेई स्वांग मर, मार दी गई है तो निश्चित तौर पर उसकी पावर फाइव स्टार के ऊपर होनी चाहिए। मैं और लेई स्वांग एक दूसरे से क्वालिफाइड कर सकते थे और हम में से कोई भी एक दूसरे को सप्रेस नहीं कर सकता था, इसीलिए अगर वो लेई स्वांग को मार सकता है और हम भी इसी तरीके से जाते हैं तो शायद हम भी मारे जाएंगे। बाइकिंग ने सोचा था कि लेई सियांग हार गई थी और अगर अभी भी ऐसा था तो वो लड़ने की उम्मीद रख सकता था। आखिरकार उसके पीछे अभी भी काफ़ी सारे लोग थे जो जियान को घेर लेते तो जीतने की पॉसिबिलिटी बढ़ाई जा सकती थी। लेकिन बाइकिंग अचानक ही झिझकने लगता है जब उसे पता चलता है कि लेई सुआंग पेल दी गई है, जिसके बाद वो अचानक ही अपने सामने की बिखरी हुई फिगर की तरफ देखता है और उसकी नज़र जियान पर पड़ती है जो कि आराम से हवा में खड़ा हुआ होता है अपनी पतली सी फिगर के साथ। तभी वाइकिंग कहता है, तुरंत ही रुको, एक्शन से लेने से पहले चलो पहले उन्हें फॉलो करते हुए उनकी जांच करते हैं। साथ ही वो काफ़ी अलर्ट भी होता है। दोस्तों जियान भी दूरी से देखता है कि आखिरकार ये लोग रुक क्यों गए और वो ही चढ़ाता है कि आखिरकार ये इतना डरे हुए क्यों हैं। क्या ऐसा हो सकता है कि इन्होंने उसे ली स्वांग को मारते हुए देख लिया है? लेकिन अगर जो यान के थॉट के अकॉर्डिंग देखा जाए तो दूरी काफ़ी ज़्यादा थी और जॉन ने काफ़ी स्पीड से मारा था, इसीलिए इसे खोज पाना पॉसिबल नहीं होना चाहिए। तभी जॉन कहता है, मैं उन्हें भागने नहीं दे सकता, अगर मैं इन सभी को मार दूं तो मेरे हाथों में बहुत सारी डिवाइन पीपल होंगी, मुझे अभी भी अपना उधार चुकाने के लिए आप सभी पर डिपेंड होना है। और इतना कहने के बाद John intermediate four star fighting god के और को अनलिस्ट करता है, क्योंकि यही उनकी एकमात्र एलर्ट बिहेवियर को कम करने का तरीका था। दोस्तों बाइकिंग भी अपने सिर को उठाकर दूर देखते हुए जो यान की तरफ देखते हुए कहता है, फोर स्टार फाइटिंग गॉड, इसने लेई सुआंग को मारा कैसे?
जो यान द्वारा प्रोड्यूस किया जा रहा फोर स्टार इंटरमीडिएट लेवल का ऑरा उनकी नज़रों में महज कुछ मिनटों में निपट लिए जाने वाले वॉरियर जैसा था। वो तुरंत ही कहता है फोर स्टार फाइटिंग गॉड और बाकी की पावर भी वैसी ही है। अगर ये मामला है तो फिर इनसे निपटना कोई मुश्किल काम नहीं। और ऐसा कहते हुए वाइकिंग अपनी आंखों को सिकोड़ते हुए अचानक ही दूर की तरफ देखता है। दूसरा पहले ही जोयान भागने का नाटक करते हुए पलट कर आर की तरफ जाने का नाटक करता है, जो देखकर वाइकिंग अचानक ही आंखें सिकोड़ लेता है। साथ ही वाइकिंग ये भी जानता था कि अगर लेई सुआंग इसके साथ फाइट कर चुकी है तो इसकी पावर पहले ही काफ़ी ज़्यादा वीक हो चुकी होगी, क्योंकि दोनों के बीच फाइटिंग में अटैक भी यूज़ हुए होंगे, इसलिए यह फाइट करने का सबसे अच्छा मौका था। इसलिए वाइकिंग तुरंत ही अपने पंच को कस लेता है और सीधा ही जो यान की तरफ आगे की तरफ बढ़ने लगता है किलिंग इंटेंट टोरे के साथ। साथ ही बहुत ज़्यादा झिझक ने वाइकिंग को ऐसा महसूस कराया था कि यह करना ज़्यादा अच्छी चीज़ नहीं। वो तुरंत ही कहता है थंडर स्टोन टेलिस्मान या टैबलेट, मुझे इसे ज़रूर पाना चाहिए। उसकी आंखों में एक अलग ही कमिटमेंट होती है। वो तुरंत ही कहता है थंडर लाइटिंग पैलेस के लोगों, मेरे ऑर्डर को सुनो, हमें स्काई थंडर स्टोन टैबलेट लेनी होगी। जैसे वाइकिंग चिल्लाता है सभी के सभी भंड लोग भी एक साथ हाँ में से लड़ा देते हैं। दूसरा तरफ उसी टाइम पे जॉन जो अभी अभी घूमा था उसके चेहरे पर एक ईविल स्माइल आ जाती है और वो तुरंत ही कहता है मछली ने चारा ले लिया। दूसरी तरफ कैंग जो जिसकी नज़र शुरू से लेकर अंत तक जॉन पर थी और उसने जॉन की हर एक हरकत को नोटिस किया था, क्योंकि लड़कियां ऑब्वियसली करती हैं यार नोटिस लड़कों को जो उन्हें थोड़ा सा अलग लगते हैं। उसने देखा था जॉन की चेहरों में स्माइल, जो देखकर वो समझ गई होती कि जॉन ने ये सब कुछ जानबूझकर किया है, ये उसी का माया जाल है। तभी कैंगजू कहती है इस पर्सन का अंदाजा लगाना वास्तव में कठिन है, खासतौर पर उसकी ताकत का। वाइकिंग, बेकिंग और बाकी के सभी लोग तुरंत ही जॉन को पकड़ लेते हैं और जमकर अटैक करते हैं। तभी क्यूलिन तुरंत ही कहता है क्या ये थंडर लाइटिंग पहले से वाइकिंग नहीं है, आप यहाँ क्या कर रहे हैं? और क्यूलिन तुरंत ही उसकी तरफ देखता है और वाइकिंग के इंप्रेशन अचानक ही बदल गए होते हैं और वो क्यूलिन और बाकी लोग को देखता है। तभी वाइकिंग तुरंत ही कहता है क्या आप ऑक्शन हाउस के सीनियर्स नहीं हैं, आप लोग यहाँ पर क्यों हैं? और वो काफ़ी क्यूरियस होकर उन्हें देखता है। तभी क्यूलिन तुरंत ही कहता है हमारे पास कुछ महत्वपूर्ण काम है, अपने लोगों को ले जाओ और जल्दी से चले जाओ। साथ ही क्यूलिन जल्दी से कहता है और उसकी आंखें तेज होती हैं। दूसरा बेकिंग ने भी देखा था क्यूलिन बात कर रहा था, जिसके बाद वो तुरंत ही ग्रीट करते हुए कहता है पता चला हम परिचित लोग हैं, इसलिए आपको परेशान करने के लिए मुझे खेद है। और ऐसे कहते हुए बेकिंग तुरंत ही उससे माफी मांगता है। हालांकि बेकिंग यहाँ से जाने ही वाला था कि तभी अचानक ही उसकी आंखें किसी चीज़ पर पड़ती हैं और उसे देखकर वो आंखें सिकोड़ लेता है। ये जियो यान था जो कैंगजू और बाकी लोगों से बहुत पीछे नहीं था और बड़े आराम से खड़ा हुआ था और अपने हाथों में किसी चीज़ को उछाल रहा होता है। और ये चीज़ वो चीज़ थी जो वेकिंग और लेई सुआंग दोनों को ही चाहिए थी, थंडर लाइटनिंग स्टोन टैबलेट या कि स्काई टैबलेट। वो तुरंत ही कहता है हेवनली थंडर स्टोन टैलिस्मान। और ऐसे कहते हुए वेकिंग तुरंत ही दांत पीस लेता है। जो देखकर जोयान कहता है ओह अभी पता चला कि इस चीज़ को स्काई थंडर स्टोन तिलिस्मान कहा जाता है, ऐसा लगता है आप इसके बारे में बहुत कुछ जानते हैं और इस चीज़ को चाहते भी हैं।
क्या आप इस चीज़ को छोड़ने के लिए तैयार नहीं है इस तरीके से? और ऐसा कहते जान उसे चढ़ाना बिल्कुल नहीं भूलता। दोस्तों बेकिंग की मुट्ठी अचानक ही कस गई होती है। वो तुरंत कहता है, ब्रदर तुम कौन हो? हम थंडर लाइटिंग पैलेस से हैं और हम हर कीमत में इस चीज़ को चाहते हैं। जो आपको चाहिए हो वो आप हमसे बता सकते हैं। हमें उम्मीद है कि भाई हमारी इच्छा पूरी कर सकता है। और ऐसा कहते हुए वेकिंग अपनी आंखों से गुस्से को छिपाने की पूरी कोशिश कर रहा होता है और काफ़ी शांत तरीके से जॉन से बात कर रहा होता है। तभी जॉन कहता है, पहले बातचीत करते हैं, आप लोग इस चीज़ की कीमत अच्छी तरीके से जानते हैं, साथ ही मुझे भी इस चीज़ की ज़रूरत है, इसीलिए इसे किसी भी कीमत पे बदला तो नहीं जा सकता। जॉन जैसे यह कहता है, बेकिंग की आंखें अचानक ही उसमें अंधेरा छा गया होता है और वो अपने गुस्से को छिपा नहीं पा रहा होता। जो देखकर वो तुरंत कहता है, तो फिर ब्रदर तुमने ये हमें जानबूझकर चिढ़ाने के लिए निकाला है। जो देखकर जॉन नॉन कमिटेड तरीके से अपने सिर को हिला देता है। वो तुरंत ही कहता है, नहीं, मैं सिर्फ ये देखना चाहता हूँ कि आप इस चीज़ को कितना चाहते हैं। ऐसा कहते हुए जॉन कंधे उचका देता है। तभी वो कहता है, भले ही हम इस चीज़ को आज प्राप्त ना कर सकें, लेकिन हमारा थंडर लाइटिंग पैलेस इसका पता ज़रूर ही लगा लेगा। और अगर आपको ये चीज़ मिल भी जाती है तो भी ये स्टोन तलिस्मान आपकी पहुंच से बहुत परे है। और ऐसा कहते हुए वेकिंग कोल्ड वे में कहकर वहाँ से बाहर चला जाता है। जो देखकर जॉन कहता है, थंडर लाइटिंग पैलेस ये कौन सा अपर रियलम है? क्या कोई अपर रियलम का हाई क्लेन? और ऐसा कहते हुए जॉन भौहें चढ़ाता है क्योंकि उसने इस नाम को कभी नहीं सुना। तभी वेकिंग तुरंत ही कहता है, हालांकि हम अपर रियलम से नहीं हैं, लेकिन आपकी फोर स्टार फाइटिंग गॉड की पावर को देखते हुए आप इस चीज़ को प्रोटेक्ट नहीं कर पाएंगे। वो सीधे तौर पर बताता है क्योंकि उसे जॉन की पावर महसूस हुई थी। साथ ही वेकिंग को पूरा यकीन था कि उसका ऑरा ही जॉन को पूरी तरीके से सप्रेस कर सकता था, यहाँ तक कि आसपास ये चार लोग भी उसका मुकाबला नहीं कर सकते और कोई सोर्स एनर्जी को देखते हुए यहाँ पे सबसे स्ट्रॉन्ग था। तभी जॉन कहता मैं देखूंगा कि मैं इसे प्रोटेक्ट कर सकता हूँ या नहीं। और ऐसा कहते हुए जॉन स्माइल करता है और आंखों में एक अलग ही इंटेंट होती है। साथ ही बेकिंग को देखते हुए जॉन की आंखों में और खतरनाक ऑरा, और इससे पहले कि क्विंगलिन उसे मना कर पाता या कि ऑब्वियसली वो क्विंगलिन मना करता भी तो भी नहीं सुनता, और वेकिंग सीधा ही गुस्से में जो यान की तरफ पूरी स्पीड से दौड़ती है। साथ ही उसकी आंखों में केवल स्टोन टैबलेट ही दिखाई दे रही होती है। दूसरी तरफ उसकी हरकतों को देखकर जॉन की हरकतें बिल्कुल भी नहीं बदलती, वो अभी भी उसे आसमान में फेंक कर लोक ही रहा होता है। साथ ही बेकिंग अचानक ही अपने दिल में हंसता है, जैसे कि उसने पहले से ही सोच लिया हो कि जॉन उसके हाथों में मारा गया और यह चीज़ उसके हाथ में आ गई, क्योंकि वो अपने क्लेन में अपनी स्पीड में सबसे अच्छा था। साथ ही वेकिंग पलक झपकते ही जॉन के पास आ जाता है और उसे हंड्रेड परसेंट यकीन था कि वो इस चीज़ को पकड़ ही लेगा। साथ ही जब वो जोयान को छूने वाला था तब तक उसे एहसास नहीं हुआ था कि उसकी बॉडी कहाँ पर है, लेकिन जब बेकिंग जॉन के पास पहुंचता है तब बेकिंग पलट कर देखता है तो उसकी बॉडी तीन हिस्सों में क्रैक हो चुकी थी। हालांकि वो फाइटिंग गॉड था और आसानी से नहीं मरेगा, लेकिन ऑब्वियसली उसकी बॉडी को वापस से जुड़ने में थोड़ा सा टाइम लगेगा और इसके लिए जितना जल्दी हो सके उसकी बॉडी को वापस से इकट्ठा करने की जरूरत थी। दूसरा बेकिंग अपने सिर को उठाता तो वो देखता है जॉन के चेहरे पर एक फ्रेंडशिप स्माइल थी और जॉन तुरंत ही अपने हाथ को लहराते हुए हैवी जॉन रूलर को लेता है और बेकिंग के सिर को छोड़कर उसकी बाकी के बॉडी पार्ट्स की लंका लगा देता है और ये अननोन डिस्टेंस तक चले गए होते हैं और केवल उसका खोपड़ी का हिस्सा ही बचा हुआ होता है। जो देखकर बेकिंग तुरंत ही कहता है, सर मुझ पर दया करें। वो समझ गया होता है कि क्यूलिन उसे पागलपन से क्यों देख रहा था।
जाहिर तौर पर वो उसकी जान बचाना चाहता था, लेकिन वो फिर भी जॉन के जाल में फंस ही गया। बेकिंग को मारा जाना या कि काटा जाना जॉन द्वारा पहले से ही अरेंज किया गया था और जॉन ने चारों तरफ गोल्डन थ्रेड को फैला रखा था। साथ ही इतनी आसानी से उसे काटने में जॉन इसलिए कैपेबल था क्योंकि जॉन के हाथों में थंडर स्टोन तलिस्मान था, जो वेकिंग को हर कीमत पे चाहिए था और उसके कारण बंदे ने सोचने समझने की पावर ही खो दी थी और वो गोल्डन थ्रेड को बिल्कुल भी नोटिस ही नहीं कर पाया था। हालांकि इस टाइम पे उसकी पूरी की पूरी लाइफ अब जो यान के हाथों में थी और ये उसे मारने के लिए पर्याप्त था। तब यान कहता तुम्हें मारने का वास्तव में अब कोई मतलब नहीं, तो लाइफ के बदले किस चीज़ का एक्सचेंज किया जाए, पैसे का कैसा रहेगा? यह सुनते हुए तो चार सीनियर जो पीछे खड़े होते हैं हैरान हो जाते हैं, यहाँ तक कि कैंगजू और चारों के चारों के चेहरे काले हो गए होते हैं, क्योंकि जॉन ने उनसे पहले ही डेमन फ्लेन के बदले काफ़ी सारा पैसा ले लिया था। अब वही चाल जॉन दूसरों पे भी आजमा रहा था, जिनसे उन्हें भी हेल्पलेस महसूस होता, लेकिन ऑब्वियसली उन्हें जॉन की तारीफ करनी होगी। तभी वो कहता है कोई बात नहीं सर, मेरे पास अभी भी 800 मिलियन डिवाइन कोई पिल है, क्या ये काफ़ी रहेंगी? और ऐसा कहते हुए वेकिंग बिना किसी हिचकिचाहट के अपने नाराज चेहरे के साथ थोड़ा सा आंसर करता है, जो देखकर जॉन कहता है बस इतनी ही। जो देखकर तो कैंगजू के चेहरे पर काली लाइनें आ गई होती हैं। जो देखकर बेकिंग तुरंत ही कहता है मैं इस स्काई थंडर स्टोन टैबलेट के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन भी जानता हूँ, जब तक आप मुझे जाने देंगे मैं आपको सब कुछ बता दूंगा। बेकिंग अच्छे से जानता था कि कोई भी इन्फॉर्मेशन उसकी लाइफ से ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, अपनी लाइफ बचाना सबसे इंपॉर्टेंट। जो देखकर जॉन कहता ओह, मैं आपको बता दूं कि अगर ये वास्तव में कीमती है तो मैं विचार करूंगा आपको जिंदा छोड़ने पर। तभी वो कहता है क्या your highness void destruction heavenly lighting के बारे में जानते हैं? जो देखकर जॉन तुरंत ही सिर हिलाता है। जो देखकर वो तुरंत ही कहता है अगर आप नहीं जानते तो फिर ये आप नहीं जानते होंगे कि इस 3000 वर्ड में 9 लाइटिंग्स है, जिन्हें हार्ट ऑफ थंडर भी कहा जाता है, जो कि लाइटिंग पावर का सोर्स है, और ये वाइड डिस्ट्रैक्शन हेवनली लाइटिंग उनमें से एक है। बेकिंग यहाँ पे आगे कंटिन्यू रखता है और कुछ भी नहीं छिपाता, ना ही कुछ भी बकवास करते हुए सीधा ही टॉपिक पे। जो देखकर जॉन कहता है ओह, फिर इस तलिस्मान का क्या यूज़ है? और यह सुनते हुए जॉन की आंखें चमक रही होती है। जॉन ने वास्तव में कभी भी नहीं सोचा था कि यह थंडर हार्ट की तरफ उसे लेकर जाएगा। हालांकि उसने थंडर हार्ट के ओरिजिन के बारे में लेजी से सुना था, लेकिन ऐसी बातें जॉन को अभी तक कोई सुराग भी नहीं मिला था, इसीलिए सोचना वास्तव में मुश्किल था। ये जॉन का पहला मौका था। तभी वो कहता है ये स्टोन टैबलेट एक सुराग है जिसे खोजने के लिए हमने कड़ी मेहनत की है, लेकिन ये केवल तलिस्मान नहीं है बल्कि ऐसे 1000 से ज़्यादा है, और केवल वही लोग जिनके पास ये लाइटिंग स्टोन है उस लाइटिंग लैंड के अंदर एंटर हो सकते हैं। तभी जॉन कहता है मिस्टीरियस थंडरलैंड है कहाँ पर? जो देखकर वो तुरंत कहता है वाइट वेस्ट वाइड सी में, जो नॉर्थ डायरेक्शन के क्लोज है। जो सुनकर जॉन चौंक जाता है। जॉन को पता था वाइट सी को 4 पार्ट में डिवाइड किया गया था, north Ming void, south void, east sea void और north Yun void. Sorry sorry north Ming void, south Nanling void, west sea और ईस्ट यून वाइड। इन 4 वाइड में वाइड सी को डिवाइड किया गया था।
जिनमें से सबसे rich place obviously east wide है, जहाँ पे काफ़ी सारे अपर रियलम और अपर वाइड के सी हैं। साथ ही north Ming territory obviously underworld को रिप्रेजेंट करती है, साउथ नानलिंग वाइड और वेस्ट वाइड ये सेंट्रल प्लेन्स हैं और लोअर प्लेन्स का एक सी है। हालांकि अगर ओल्ड टाइम को देखा जाए तो साउथ नानलिंग वाइड और वेस्ट वाइड सी सबसे स्ट्रॉन्ग सी को रिप्रेजेंट करते थे। साथ ही वेस्ट वाइड के बारे में सोचते हुए जोयान अपने होम टाउन के बारे में सोचता है, क्योंकि डाउडी कॉन्टिनेंट और डुकी कॉन्टिनेंट दोनों ही वेस्ट वाइड में हैं। साथ ही हजारों साल बीत चुके हैं और अब तो सब कुछ बदल गया होगा, जिनमें लाइफ, डेथ, बुढ़ापा, बीमारी सब शामिल होंगे। साथ ही जॉन को लग रहा था कि अब तो उसके फादर भी निपट चुके होंगे, लेकिन यह कुछ ऐसा था जैसे वो बदल नहीं सकता था। यहाँ तक कि गॉड्स भी हमेशा के लिए जिंदा नहीं रह सकते। तभी जॉन कहता है चलो चलें, मैं तुम्हारी जान बख्श दूंगा। जो देखकर वेकिंग की आंखों में अचानक ही ग्रेटफुल नज़र दिखाई देती है। उसे स्टोन टैबलेट नहीं चाहिए था क्योंकि यही एक चमत्कार था कि वो जिंदा रह सकता है। जहाँ तक कैंगजू और बाकी के लोगों की बात थी, जो यान को देखकर वो और भी ज़्यादा नहीं समझ सके कि ये बात बंदा किलिंग करने में इतना डिसाइडिंग क्यों है। लेकिन वो समझ गए होते कि जॉन आधा धुंध आंख बंद करके लोगों को नहीं मारेगा। हालांकि वो जानते थे कि बाइकिंग को जाने देना जॉन के लिए अच्छी बात नहीं है। आखिरकार थंडर लाइटिंग पैलेस वेजिटेरियन होकर तो नहीं बैठेगा और ये अपने पीछे एक एनिमी को क्रिएट करने जैसा था। लेकिन निस्संदेह अगर रीज़न ये है कि जॉन के पीछे का पावर हाउस और स्ट्रॉन्ग है तो जॉन को डरने की कोई जरूरत नहीं थी। जिसके बाद जॉन तुरंत ही कहता मैं तुम्हें रुकने और स्टोरेज रिंग को मुझे देने का ऑर्डर देता हूँ, और उसकी स्टोरेज रिंग को जॉन ले लेता है। जिसके बाद जॉन कहता मैं तो एक पल में अमीर बन गया, अमीर बनना बहुत अच्छा लगता है। और ऐसा कहते हुए जॉन स्माइल करते हुए सिप पर लौट आता है और कैंगजू और बाकी के चार लोग जॉन के पीछे आ जाते हैं। साथ ही बाइकिंग के पीछे के लोगों ने बाइकिंग और जॉन के बीच की फाइट देखी थी और ऑब्वियसली इस फाइट में कोई संदेह नहीं था कि वो जॉन की पावर देखने में कैपेबल नहीं थे, इसलिए जॉन के बारे में सोचते हुए ही काफ़ी ज़्यादा डर गए होते हैं। जिसके बाद जो यान का सिर्फ सीधा ही आगे बढ़ते हुए धुएं के बादलों में गायब हो गया होता है। सिप पर जो यान कैंगजू की तरफ कैंगजू की तरफ एक स्टोरेज रिंग फेंकते हुए स्माइल करते हुए कहता है पहले आपकी मदद के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ये एक बिलियन इमॉर्टल कोई पिल है, डिवाइन कोई पिल है, साथ ही एक्स्ट्रा सौ मिलियन को ब्याज के तौर पर माना जा सकता है। दूसरी तरफ जॉन अपना ग्रेटनेस दिखाता है, लेकिन उन्हें पता था ये चोरी की संपत्ति है, बट दुनिया ऐसी ही है जहाँ ताकतवर की रिस्पेक्ट की जाती है भले ही वो लूट ले। आप केवल इस बात को बर्दाश्त कर सकते थे। दूसरी तरफ जोयान के पास ऑब्वियसली 700 और 800 मिलाकर 1.5 बिलियन इमॉर्टल कोई पिल थी, जिसमें से जॉन ने कैंगजू को 1.1 बिलियन दे दी थी। तो अब जॉन के पास थी 400 मिलियन। तभी क्यूलिन और बाकी के लोग जॉन को उम्मीद की तरफ देखते हैं। तभी जॉन कहता है टेन थाउजेंड डेमोनिक मिस्टीरियस प्लेस को छोड़ना अभी भी जल्दबाजी होगी, इसलिए मैं कुछ टाइम के लिए रिट्रीट में रहूँगा। अगर आपको ज़रूरत हो तो आप सीधा ही मुझे बुला सकते हैं। दूसरा उन लोगों की क्यूरियस नज़रों को देखते हुए जो यान बिल्कुल भी उनकी सौ मिलियन बकाया एनर्जी पिल्स के बारे में नहीं सोचता, जिससे कैंगजू और बाकी के सभी लोग ज़्यादा खुश नहीं दिख रहे थे। उनकी नज़र में जॉन का बिलियंस ऑफ इमॉर्टल कोई पिल लौटाना कोई मतलब का नहीं था, लेकिन ऑब्वियसली उन्हें पता था क्यूलिन, डुआंग जुआन और जूजी ये तीनों लोग वीक थे और कैंगजू स्ट्रॉन्ग थी, उसके रिसोर्सेज भी काफ़ी ज़्यादा थे। आखिरकार ऑक्शन हाउस उसके बाप का था, इसलिए इसके पास पिल होना हो एक बराबर था, लेकिन उन्होंने अपनी हंड्रेड ऑफ मिलियन डिवाइन कोई पिल्स काफ़ी मेहनत से जोड़ी थी। तभी जॉन कहता है उन तीनों की तरफ देखकर जो बिलक बिलक कर रो रहे थे, चिंता मत करो आप तीनों, कुछ पिल्स को रिफाइन करने के बाद मैं उन डिवाइन कोई पिल्स को भी चुकाने में कैपेबल हो जाऊंगा जिसका मुझ पर बकाया है। और ऐसा कहते हुए जॉन अपने रूम पे चला जाता है, जो सुनकर वो तीनों ही लोग अचानक ही उनकी आंखें चमक उठती है और वो जियान को तुरंत ही ग्रीट करते हैं। दूसरी तरफ डिंग्यू और जिया जेंगुई, हालांकि उन्होंने जियान जितना कठिन कल्टीवेशन तो नहीं किया था, लेकिन हजारों सालों के बाद उनकी power obviously seven star Dao immortal और फाइव स्टार फाइटिंग इमोर्टल तक पहुंच गई होती है। लेकिन ये लोग अभी भी फाइटिंग गॉड से काफ़ी दूर थे। साथ ही कल्टीवेशन अभी भी एक लॉन्ग पाथ था और मौका और लक उनके अपने अपने टैलेंट पर डिपेंड करते हैं। हालांकि सेंट्रल प्लेस पर अगर उन्हें रखा जाए तो वो सबसे स्ट्रॉन्ग तो नहीं है, लेकिन फिर भी उन्हें स्ट्रॉन्ग माना जा सकता है। कम से कम कोई उन्हें आसानी से निपटा तो नहीं सकता। साथ ही पावर को खोजना आपके अपने रिसोर्सेज पर डिपेंड करता है। और जिया जेंगुई और डिंग यू पावर को लेकर उनकी जो भूख थी वो जोयान जितनी पागलपन वाली नहीं थी, क्योंकि स्ट्रांग होने के लिए मोटिवेट और मोस्ट मोटिवेट के साथ मोटिव होने की भी ज़रूरत थी। हालांकि डाओजियान की पावर के साथ आपका लाइफ टाइम पचास हज़ार साल से ज़्यादा हो सकता है, जो कि पहले से ही एक बहुत लंबा टाइम है। जब तक आप कल्टीवेशन कम करते हैं तो आपके लिए ऑब्वियसली टाइम स्लो हो जाएगा, लेकिन ऑब्वियसली ये जियान को फॉलो कर रहे थे, इसीलिए ये कल्टीवेशन को कंटिन्यू ही रखेंगे। साथ ही डिंग्यू अपनी स्टैक टेक्नोलॉजी के साथ फुल्ली अपनी मेहनत कर रही थी, क्योंकि वो पावर के साथ जॉन को फॉलो करने में कैपेबल नहीं है, इसीलिए वो अपनी टीम को स्टैक टेक्नोलॉजी के साथ सपोर्ट करना चाहती थी, जो कि डिंग्यू की लाइफ में और भी ज़्यादा उससे मोटिवेशन दे रहा था। दूसरा जिया जेंगुई ओरिजिन कोई में अच्छा नहीं था, इसलिए वो अपनी स्पिरिचुअल पावर को ही भयानक लेवल पर ले जाना चाहता था। उसकी साथ ही साथ अब उसकी जो स्पिरिचुअल पावर थी वो जोयान के इक्वल लेवल तक पहुंच गई थी, हाफ डोमेन लेवल तक। साथ ही अब जब उसकी बॉडी ठीक हो गई थी तो जिया जेंगुई की जो स्पिरिचुअल पावर थी आसानी से जोयान से आगे निकल सकती थी, जब तक उसके पास पर्याप्त अवसर थे। और स्पिरिचुअल पावर का स्ट्रॉन्ग होना भी काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि पावरफुल एनिमीज के साथ फाइट करते हुए स्पिरिचुअल पावर का यूज़ करते हुए आप सोल वर्सेस सोल फाइट कर सकते हैं, जो कि एक सबसे अच्छा सॉल्यूशन था। तो चलो गाइस, इसी के साथ अब ये एपिसोड यहीं पे एंड करते हैं और नेक्स्ट एपिसोड पे देखेंगे कि क्या होने वाला है। तो लाइक से सब्सक्राइब कर देना। गुड नाइट थ्री फैमिली।